जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Guru Ghantal. मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों आज हम बात करेंगे Article 287 ऑफ indian constitution की। भारत के संविधान का Article 287 क्या कहता है। दोस्तों भारत के संविधान का Article 287 कहता है exemption from taxes on electricity, कि बिजली पर लगने वाले टैक्सेस से छूट। मगर सवाल उठता है कि किस प्रकार की बिजली पर लगने वाले टैक्सेस से छूट। पार्लियामेंट में by law otherwise provide, no law of a state shall impose or authorize the imposition of a tax on the consumption or sale of electricity, whether produced by a government or other personal. देखिए दोस्तों, पार्लियामेंट कानून के अंडर, मतलब पार्लियामेंट ये कानून बना सकता है, अदरवाइज पार्लियामेंट स्टेट गवर्नमेंट को रोक सकता है कि स्टेट गवर्नमेंट किसी भी तरह का कानून नहीं बनाएगी। किस चीज पर? इलेक्ट्रिसिटी पर लगने वाले टैक्सेस के ऊपर स्टेट गवर्नमेंट किसी भी तरह का कानून नहीं बनाएगी। सवाल ये उठता है कि किस प्रकार की इलेक्ट्रिसिटी पर? वो इलेक्ट्रिसिटी जो कि सर गवर्नमेंट के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है या किसी और के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है, मगर किन केसेस में, which is consumed by the government of India और sold to the government of India for consumption by that government. मतलब दोस्तों कि राज्य सरकार के पास यह अधिकार नहीं है कि राज्य सरकार वो बिजली जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कंज्यूम की जाती है या उसको बेची जाती है उसके ऊपर किसी भी तरह का टैक्स लगा सके। ठीक है, किसी भी तरह का टैक्स नहीं लगा सकती। दूसरा केस क्या है? Consumed in the construction, maintenance और operation of any railway by the government of India or a railway company operating that railway or sold to that government or any such railway company for consumption in the construction, maintenance or operation of any railway. आपको पता है कि हमारे देश में ट्रेनें अब मैक्सिमम बिजली से चल रही हैं, धीरे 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 डीजल इंजन खत्म किया जा रहा है। और भाई अब मान लीजिए कि मुझे दिल्ली से यूपी आना है, तो यूपी एक राज्य है, दिल्ली एक राज्य है, बिजली का उत्पादन अलग अलग राज्य करते हैं। तो रेलवे के कंस्ट्रक्शन, मेंटेनेंस और ऑपरेशन में जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा किया जा रहा है या किसी भी रेलवे कंपनी के द्वारा किया जा रहा है, रेलवे के कंस्ट्रक्शन, मेंटेनेंस और ऑपरेशन में जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होगी, ठीक है, या किसी भी रेलवे कंपनी के द्वारा रेलवे को मेंटेन किया जाएगा, कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, ऑपरेट किया जाएगा, उस पर किसी भी तरह का, मतलब उसमें जो इलेक्ट्रिसिटी खर्च होगी उसमें किसी भी तरह का टैक्स नहीं लगेगा, किसी भी तरह का टैक्स नहीं लगेगा।
And any such law imposing or authorization the imposition of a tax on the sale of electricity shall secure that the price of electricity sold to the government of India for consumption by that government or to any such railway company as aforesaid for consumption in the construction, maintenance or operation of any railway shall be less by the amount of tax than the price charged to the consumer of a substantial quantity of electricity. ठीक है, अगर मान लीजिए कोई कानून बनता भी है कि या ऑथराइज किया जाता है for what imposition of a tax on the sale of electricity, मतलब मान लीजिए कि इलेक्ट्रिसिटी को बेचने के लिए, मतलब सरकार को इलेक्ट्रिसिटी बेचने के लिए एक सरकार जब दूसरी सरकार को इलेक्ट्रिसिटी बेचेगी, उस पर अगर कोई कानून बनता भी है बेचते वक्त कि इसके ऊपर टैक्स लगाया जाएगा, तो वो टैक्स, या मान लीजिए कि जो मेंटेनेंस होती है रेलवे के, उसके ऑपरेशन में अगर किसी भी तरह का टैक्स लगाया जाएगा कानून के तहत भविष्य में, तो वो अमाउंट हमेशा एक नॉर्मल इंसान से जितना उस पर्टिकुलर, अ, कंजम्पशन के लिए लिया जाता है उससे कम चार्ज किया जाएगा। तो यही कहा जाता है Article 287 में कि इलेक्ट्रिसिटी पर लगने वाले टैक्स को एग्जेम्प्ट किया गया है। किन केसेस में? वो इलेक्ट्रिसिटी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यूज करती है, और दूसरा मेंटेनेंस ऑफ रेलवे के लिए, कंस्ट्रक्शन ऑफ रेलवे के लिए या ऑपरेशन ऑफ रेलवे के लिए जो इलेक्ट्रिसिटी इस्तेमाल होती है उसमें किसी भी तरह का टैक्सेस नहीं लगता है, स्टेट गवर्नमेंट नहीं लगा सकती। उम्मीद है दोस्तों आपको Article 287 समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए, Guru Ghantal को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हेल्दी रहिए, सेफ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Guru Ghantal, मेरा नाम प्रकाश।